आतर को साथ कहा है यानि कि आपको दूर का सही से रिखता है ना पास का सही से रिखता है दूर का सही से इसले नहीं देखता क्योंकि आपको मायोपिया हो जाता है पास का सही नहीं दिखता क्योंकि प्रेश भायोपिया हो जाता है यह होता क्यों है यह होता है इसले क्या होता है क्या होता है यह तो दूर के देखने के टाइम और आइलेंस का पर्च नी कर था तो फोकल न चेंज नहीं होती है तो इसको एजिंग अजिग है क्यों कि अम लोग ना दूर की चीज़ें फोकस कर था ना पास की जीवाटी ऐसे बे आपको क्या होता है मैयपी हो प्रेंस बायोपीः मैयोपीय और हय परमेट लेंस दोनोंक्य आदा है साथ में हुझ जाता है अशे में आप क्या करते हो और यह उस-क्रता 근데 बाइफोकर लेंसे जिसमें बहुत बार ऊपर के पार्ट पे क्या होता है कॉनके लेंस होता है तो जब आपको रीडिंग करना रहे तो आप चश्मे को अपनीचे अड़्जस कर लेते हो और दूर देखना रहे था तो नॉमली चश्मे रखके कर लेते हो तो यह जो इसमें हमारा कॉर्मिया का जो कर्वेचर होता है वो क्या होता है बिगड़ जाता है जो हमारी कॉर्मिया नॉमली क्या रहती है इसका जब कर्वेचर बिगड़ जाता है तो हम लोग को क्या दिखता है हमारे लेंस का शेफ जो है वो क्या होता है इर्रेगिलर हो जाता है हमा 20 दो तरह के Stikmatism होते हैंνη जिसम मेंमारी का प्रिजमिंन दूसरा होते है लॉकली कुलर जिसमेंगिलamente का शेव विगड़ जाता है ठीक है Kay यह तन एक प्रिम है यह होता है एंकर बिया किया है एंगल उप दिआर में आवं कई अब प्रिजम पे जब एक ray of light incident होगी प्रिजम पे जब एक ray of light incident होगी let's say यह light प्रिजम पे आके क्या हो रही है गिर्ड़ी तो इसको हम लोग लेबल करते हैं क्या O, A, A, एरुप रादे और इस point पर यह मेरा point of incidence है तो यहां पर मैं क्या दो करूँगी एक normal दो करूँगी यहां पर मैं क्या दो करूँगी यह नॉमल इसको नाम दिया X-X-Dat और यह कैसा medium है यह है rarer medium यह है denser medium तो क्योंकि यह denser medium है तो यह जो ray of light है यह क्या होगी यह towards the normal bend होगी यह क्या होगी towards the normal bend होगी तो अब यह कहां गई इस वाली surface पर यह दूसरी बार incident होगी तो इस point of incidence पर हम लोग क्या करेंगे एक और normal बनाएंगे इस point of incidence क्या करेंगे एक और normal बनाएंगे लिए सिस वाम ने कहा why why dash अब यह ओप लाइट क्योंकि अब डेंसर से रेरर मीडियम पे जाएगी तो अवे प्रॉम दे नॉर्मल बेंच गए तो जब यह अवे प्रॉम दे नॉर्मल देखो सुनो मेरी बात सुनो यह लाइट अगर प्रिजम नहोता तो एसी स्ट्रेट जाती है आगे नहीं अगर इस अगर यह प्रिजम नहोता तो यह जो रे है यह कैसी प्रिजम नहोता तो यह जो रे है यह कैसी प्रिजम था क्योंकि प्रिजम था क्योंकि प्रिजम था इस लिए यह रे कैसी गई ऐसी मतलब ये जाने कैसे वाली थी ऐसी ये चली कैसे गई ऐसी ये जो आंगल यहाँ पर बना इस आंगल को हम लोग कहते हैं डेल्टा क्या कहते हैं Delta यहाँ पर Delta का मतलब होता है Angle of Deviation, Delta का मतलब क्या होता है Angle of Deviation, deviation मतलब क्या PRISM के होने की वज़ए से, Liked हुने अपना pathway क्या कर लिया, प्रिजम के होने की ज़्यासे लाइच पैर बज़ से लाइच प्रिजम क्या लिय सब्सक्राइग श्र्म कर लिया angle of deviation यानकी delta अब सुनो जब तुम लोग इसकी marking देखोगे तो इसको हम लोग बोलते हैं I1 इसको हम लोग बोलते हैं R1 इसको हम लोग कहते हैं R2 और इसको कहते हैं E अब बहुत ध्यान से सुनना I1 is is greater than R1 क्योंकि light जो है वो rarer से denser medium पे जारी है R2 R2 is less than E इन चारों में से कोई भी angle ज़रूदी नहीं है कि equal क्योंकि ये glass lap नहीं है तो ये जो relationship है ये तुम्हें MCQ उसके form में आ सकती है इसलिए तुम्हें याद रखनी है पहली बाद दूसरी बाद दूसरी बाद ये जो angle of deviation होता है delta delta depends on wavelength delta depends upon wavelength of light delta depends upon wavelength lambda मतलब क्या होता है wavelength अब बहुत simple सा relationship होता है wavelength जादा होगी तो angle of deviation कम होगा wavelength कम होगी तो angle of deviation जादा होगा तो जो white light की अगर हम लोग बात करते हैं तो सबसे जादा wavelength जो होती है वो किसकी होती है red light तो सबसे कम angle of deviation भी किसका होता है red का चीक है और अगर सबसे कम wavelength की बात करें कि माथ करें तो सबसे कम वेवलेंग्न होती है वो होती है वाइलेच वाइलिट की वेवलेंग्स क्या होती है सबसे कम तो उसके एंदर जो आंगल ऑब डीवीएशन होता है वह सबसे जादा ओटगा expensive यही रहता है कि जब आगे पढ़ेंगे क्या कि splitting of white light true in seven colors तो सबसे नीचे कौन आता है violet आता है क्योंकि सबसे जादा deviate सबसे जादा रास्ता कौन भठकता है violet और सबसे कम रास्ता कौन भठकता है red क्यों क्योंकि red की wavelength जादा है तो उसका angle of deviation सब होगा जादा है तो सबसे क्योंकि जादा है तो सबसे क्योंकि जादा होगा इस आता है हाँ